और पीम नरींद्र बूदी मन की बात शुरूब कर चुके हैं आपको सुनवाएंगी क्या कुछ कह रहे हैं आज की संसकरण में बात साजा की है लेकिन इस बार मन की बात बहुत खास है इसका कारण है इस बार का स्वतंतरता दिवस जब भारत अपनी आज़ादी के 75 वर्ष पूरे करेगा हम सभी बहुत अदभूत और एतियासिक पल के गवाँ बनने जा रहे हैं इश्वर ने यह हमें बहुत बड़ा सौभागे दिया है आप भी सोचिए अगर हम गुलामी के दौर में पैदा हुए होते तो इस दिन की कलपना हमारे लिए कैसी होती गुलामी से मुक्ती की वो थड़प पराधिनता की बेडियों से आज़ादी की वो बेचेरी कितनी बड़ी रही होगी वो दिन जब हम हर दिन लाखों लाख देश वासियों को आज़ादी के लिए लड़ते जूजते बलिदान देते देख रहे होते जब हम हर सुबह इस सपने के साथ जग रहे होते कि मेरा हिंदुस्तान कब आज़ाद होगा और हो सकता है हमारे जीवन में वो भी दिन आता जब बंदे मात्रम और भरत मा की जय बोलते हुए हम आने वाली पीडियों के लिए अपना जीवन समर्पित कर देते हैं जवानी खपा देते हैं साथियों 31 जुलाई याने आजी के दिन हम सभी देश्वासी शहीद उधम सीजी की शाहादत को नमन करते हैं मैंसे अन्य सभी महान करांतिकारियों को अपनी विनम्र स्रद्धांजली अर्पित करता हूँ जिन्होंने देश के लिए अपना सर्वस्व न्योशावर कर दिया साथियों मुझे देखकर बहुत खुशी होती है कि आज हाजी का अमरित महुत्सव एक जनांदोलन का रूप ले रहा है सभी खेत्रों और समाज के हर वर्क के लोग इससे जुड़े अलगलग कारकुम हम हिस्सा ले रहे हैं ऐसे ही एक कारकुम इस महिने की शुरुआत में मेगाले में हुआ मेगाले के बहदूर युद्धा यू टिरोथ सींजी की पुन्यतिधी पर लोगों ने उन्हें याक किया टिरोथ सींजी ने खासी हिल्ज पर नियंत्रण करने और वहां की संस्कृति पर पहार करने की अंग्रेजों की साजीस का जम कर दिरोथ किया था इस कारकम में बहुत सारे कलाकारों ने सुन्दर प्रस्तुतियां दी इतियास को जिन्दा कर दिया इसमें एक कार्निवल का आयुजिन भी किया गया जिसमें मेगाले की महान संस्कृति को बड़े ही खुबसूरत तरीके से दर्चाया गया अपसे कुछ हपते पहले करनाटका में अमृता भारती कंड़ार थी नाम का एक अनूठा अभियान भी चलाये गया इसमें राज की पचतर जगों पर आजहादी के अमृत महुत सब से जुड़े बड़े भव्यकारकाम आयुजित किये गए इनमें करनाटका के महान स्वतंतरता सेनानियों को याद करने के साथ ही स्थानी और साहितिक उप्रब्दियों को भी सामने लाने की कोशिस की गई साथ्यों इसी जुलाई में एक बहुती रोचक प्रयास हुआ है जिसका नाम है आजहादी की रेल गाड़ी और रेलवे स्टेशन इस प्रयास का लक्ष है कि लोग आजहादी की लड़ाई में भारतिय रेल की भुमिका को जाने देश में अनेक ऐसे रेलवे स्टेशन है जो स्वतंतरता आंदुलन के इतिहास से जुड़े हैं आप भी इन रेलवे स्टेशनों के बाले में जानकर हैरान होंगे जारखन के गोमो जंक्षन को अब आधिकारी ग्रूप से नेताजी सुभास चंद्रबो जंक्षन गोमो के नाम से जाना जाता है जानते हैं क्यों दरसल इसी स्टेशन पर काल का मेल में सवार होकर नेताजी सुभास ब्रिटिस अप्सनों को चक्मा दिने में सफ़ग रहे थे आप सभी ने लखनों के पास काकोरी रेलवे स्टेशन का नाम भी जरूर सुना होगा इस स्टेशन के साथ राम पसाद बिस्बिल और असफाक उल्ला खान जैसे जाबाजों का नाम जुड़ा है यहाँ ट्रेंज से जा रहे हैं अंग्रेजों के खाजाने को लूट कर बीर करांतिकारियों ने अंग्रेजों को अपनी ताकत का परीचे करा दिया था आप जब कभी तमिल नाडू के लोगे से बात करेंगे तो आपको थुथुकुडी जिले के वांची मनियाची जंक्षन के बारे में जानने को मिलेगा यह स्टेशन तमिल स्वतंतरता सेना नी वांची नाथन जी के नाम पर है यह वही स्थान है जहाँ 25 साल के वांची ने ब्रिटिश कलेक्टर को उसके किये की सजादी थी साथियों यह लीश काफी लंबी है देश भर के 24 राज्यों में फैले ऐसे 75 रेल्वे स्टेशनों के पहचान की गई है इन 75 स्टेशन को भावती खुबसूर्ती से सजाय जा रहा है इनमें कई तरह के कारेकमों का भी आयोजन हो रहा है आपको भी समय निकाल कर अपने पास कैसे अइतियासिक स्टेशन पर जरूर जाना चाहिए आपको स्टंतरता अंदोलन के ऐसे इतियास के बारे में विस्तार से पता चलेगा जिनसे आप अंजान रहे हैं मैं आज पास के स्कूल के विध्यार्थियों से आगरह करूँगा टीचर से आगरह करूँगा कि अपने स्कूल के छोटे-छोटे बच्चों को ले करके जुरूर स्टेशन पर जाएं और पूरा घटना क्रम उन बच्चों को सुनाएं समझाएं मेरे पैरे देशवासियों आज आजी के अमरुत महोसव के तहत 13 से 15 अगस तक एक स्पेशल मूवमेंट हर घर तिरंगा हर घर तिरंगा का आयोजन किया जा रहा है इस मूवमेंट का हिस्सा बनकर 13 से 15 अगस तक आप अपने घर पर तिरंगा जरूर फैराएं या उसे अपने घर पर लगाएं तिरंगा हमें जोडता है हमें देश के लिए कुछ करने के लिए प्रेरित करता है मेरा एक सुजाव ये भी है कि 2 अगस से 15 अगस तक हम सभी अपनी सोचल मीडिया प्रोफाइल पिक्चर में तिरंगा लगा सकते हैं वैसे के आप जानते हैं दो अगस का हमारे तिरंगे से विशे सम्मन्द भी है इसी दिन पिंगली विंकेया जी की जन्मजेंती होती हैं जिनोंने हमारे राष्ट्रिय द्वज को डिजाइन किया था मैं उन्हें आदर पुर्वक्सतर धांजली अर्पित करता हूँ अपने राष्ट्रिय द्वज के बारे में बात करते हुए मैं महान करांतिकारी मेडम कामा को भी आत करूंगा तिरंगे को आकार देने में उनकी भूमी का बेहत महत्वपुन रही है साथियों आजहाजी के अमरित महोत्से में हो रहे इन सारे आयोजनों का सबसे बड़ा संदेश यही है कि हम सभी देश वासी अपने कर्टवे का पूरी निश्चा से पालन करे तभी हम उन अन जिने त्वतंतरता सेनानियों का सपना पूरा कर पाएंगे उनके सपनों का भारत बना पाएंगे इसलिए हमारे अगले पचीस साल का यह मृत्कार हर देश वासी के लिए कर्तव्य काल की तरह है देश को आजहात कराने हमारे वीर सेनानी हमें ये जिम्मेदारी दे कर गए है और हमें इसे पूरी तरह निभाना है मेरे पैरे देश वास्यों कोरोना के खिलाब हम देश वास्चों के लड़ाई अब भी जारी है पुरी दुनिया आज भी जूज रही है होलिस्ट्रिक हेल्थ केर में लोकों की बढ़ती रूची ने इसमें सभी की बहुत मदद की है हम सभी जानते हैं कि इसमें भारतिय पानमपारिक प्रधतियां कितनी उप्योगी है कोरोना के खिलाब लड़ाई में आयुष ने तो वैस्विक स्तर पर एहम भूमी का निभाई है दुनिया भर में आयुवेत और भारतिय आउशदियों के प्रती आकर्षन बढ़ रहा है ये एक बड़ी वज़े है कि आयुष एक्सपोर्ट में रिकॉर्ड तेजी आई है और ये भी बहुत सुखद है कि इसक्षेतर में कई नए स्टार्ट अप्स भी सामने आ रहे है हाली में एक ग्लोबल आयुष इन्वेस्टमेंट और इनोवेशन समीट हुई थी आप जानकर हैरान होंगे कि इसमें करीब दस हजार करोड रुपिये के इन्वेस्टमेंट प्रपोजल्स मिले है एक और बड़ी एहम बात ये हुई है कि कोरोना काल में आउशदिय पोधों पर रिसर्च में भी बहुत वृद्धी हुई है इस बारे में बहुत सी रिसर्च स्टडिज पबिश हो रही है निश्दिर रुप से एक अच्छी शुरुवात है साथियों देश में विबिन प्रकार के आउशदिय पोधों और जड़िबुटियों को लेकर एक और बहतरीन प्रयास हुआ है अभी अभी जुलाई महिने में इंडियन वर्चुल हर्वेरियम को लॉंच किया गया यह इस बात का भी उदारन है कि कैसे हम डिजिटल वर्ल का इस्तमाल अपनी जड़ों से जुडने में कर सकते हैं इंडियन वर्चुल हर्वेरियम, प्रिजर्व प्लांट्स या प्लांट पार्ट्स की डिजिटल इमेजीज का एक रोचक संग्रह है, जो की वैब पर फ्रिली अवेलेबल है, इस वर्चुल हर्वेरियम पर भी लाग से अधिक स्पेसिमेंज और उन से जुड़ी साइंटिफ इंफर्मेशन उपलब्द है, वर्चुल हर्वेरियम में भारत की बॉर्ट्रोनिकल डावर्सिटी की सम्रुद्ध तस्वीर भी दिखाई देती हैं, मुझे विश्वास है, इंडियन वर्चुल हर्वेरियम भारतिये वनस्पतियों पर रिसर्च के लिए एक इंपोर्टन मेरे पेहरे देश वासियों, मन की बात में हम हर बार देश वासियों की ऐसी सफलताओं की चर्चा करते हैं, जो हमारे चहरे पर मिठी मुस्कान बिखेर देती हैं। हमारे किसान इन दिनों शहत के उत्पादन में ऐसा ही कमाल कर रहे हैं शहत के मिठास हमारे किसानों का जीवन भी बदल रही है उनकी आई भी बढ़ा रही है हर्याना में यमना नगर में एक मदुमक्षी पानक साथी रहते हैं सुभास कमबोज जी सुभास जी ने वैज्यानिक तरीके से मदुमक्खी पालन का प्रशिच्छन लिया इसके बाद उन्होंने केवल छे बॉक्स के साथ अपना काम शुरू किया था आज वो करीब दो हजार बॉक्सेस में मदुमक्खी पालन कर रहे हैं उनका शहत कई राज्यों में सप्राई होता है जम्मू के पल्ली गाउं में विनोत कुमार जी भी डेड़ हजार से जादा कॉलोनियों में मदुमक्खी पालन कर रहे हैं उन्होंने पिछले साल रानी मक्खी पालन का प्रशिक्षन लिया है इस काम से वो सालाना पंदरा से बीस लाख रुपिय कमा रहे हैं करनाटका के एक और किसान है मदुकेश्वर हेगडे जी मदुकेश्वर जी ने बताया कि उन्होंने भारत सरकार से पचास मदुमक्खी कॉलोनियों के लिए सबसेड़ी ली थी आज उनके पास 800 से ज़्यादा कॉलोनिया है और वो कई टन शहद बेचते हैं उन्होंने अपने काम में इनोवेशन किया और वो जामुन शहद तुल्शी शहद आमला शहद जैसे बारस्पतिक शहद भी बना रहे हैं मदुकेश्वर जी मदुद पादन में आपके इनोवेशन और सफलता आपके नाम को भी सार्थर करती है साथियो आप सब जानते हैं कि शहद को हमारे पारंपारिक स्वास्त विज्यान में कितना महत्व दिया गया है आविवेद गरंथों में तो शहद को अमरित बताया गया है शहद न केवल हमें स्वाद देता है बलकि आरोग्य भी देता है शहद उत्पादन में आज इतनी अधिक संभावना है कि प्रफेशनल पढ़ाई करने वाली युवा भी इसे अपना स्वरोजगार बना रहे हैं ऐसे ही एक युवा है यूपी में गुरोपूर के निमिद सी निमिद जी ने बिटेक किया है उनके पीता भी डॉक्टर है लेकिन पढ़ाई के बाद नौकरी की जग़ निमिद जी ने स्वरोजगार का हैसला लिया उन्होंने शहद उत्पादन का काम शुरू किया क्वालिटी चेक के लिए लखनाओं में अपने एक लेब भी बनवाई निमिद जी अफशहद और बी वैक्स से अच्छी कमाई कर रहे हैं और अलग-अलग राज्यों में जाकर किसानों को प्रसिछित भी कर रहे हैं ऐसे युवाओं की महनत से ही आज देश इतना बड़ा सहद उत्पादक बन रहा है आपको जानकर खुशी होगी कि देश से सहद का निरियाद भी बढ़ गया है देश ने नेशनल बी किपिंग एंड हनी मिशन जैसे अभियान चलाए किसानों ने पुरा परिश्रम किया और हमारे शहत की मिठास दुनिया तक पहुँचने लगी अभी इस ख्षेतर में और भी बड़ी संभावनाएं मोजुद है मैं चाहूंगा कि हमारे युवा इन अवसरों से जूड कर उनका लाब लें और नई संभावनाओं को साकार करे मेरे पहरे देश्वाश्यों मुझे हिमाचल परदेश से मन की बात के एक सुरुता स्रिमान आशिश बहल जी का एक पत्र मिला है उन्होंने अपने पत्र में चमबा के मिंजर मेले का जिक्र किया है दरसर मिंजर मक्के के फूलों को कहते हैं जब मक्के में मिंजर आते हैं तो मिंजर मेला भी मनाया जाता है और इस मेले में देश भर के परियाटक दूर दूर से हिस्सा ने निकली आते हैं सहियोग से मिंजर मेला इस समय चल भी रहा है आप अगर हिमाचल गुमने गए हुए हैं इस मिले को देखने चमबा जा सकते हैं चमबा तो इतना खुबसूरत है कि हां के लोग गीतों में बार बार कहा जाता है चमबे इक दिन ओना कने मही ना रहना यानि जो लोग एक दिन के लिए चमबा आते हैं वे इसकी खुबसूरती देखकर महीने भर यहां रह जाते हैं साथियों हमारे देश में मेलों का भी बड़ा सांस्कृतिक महत्वरा है मेले जन मन दोनों को जोडते हैं हिमाचल में वर्षा के बाद जब खरिप की फसले पकती हैं तब सितंबर में और सोलन में सैरी यह शैर भी मनाये जाता है सितंबर में ही जागरा भी आने वाला है जागरा के मेलों में महासु देवता का आवान करके बिसु गीद गाये जाते हैं महासु देवता का यह जागर हिमाचल में शिमला, किंदोर और सिर्मोर के साथ साथ उत्राखन में भी होता है साथ क्यों हमारे देश में अलग-अलग राज्यों में आदिवासी समाज के भी कई पारंपारिक मेले होते हैं इन में से कुछ मेले आदिवासी संस्कृति से जुड़े हैं तो कुछ का आयोजन आदिवा से इतिहास और विरासत से जुड़ा है जैसे कि आपको अगर मुखा मिले तो तिलंगना के मेडारम का चार दिवस से हैं समक का सरलंबा जात्रा मिला देखने जरूर जाईए इस मेले को तिलंगना का महाकुम कहा जाता है सरलंबा जात्रा मिला दो आदिवा से महला नाईकाओं समक का और सरलंबा के सम्मान में मनाय जाता है एतिलंगना ही नहीं बल्कि छत्तिजगर्ट, महाराष्टर और आंद्र प्रदेश के कोया आदिवा से समुदाय के लिए आस्ता का बड़ा केंद्र है आंद्र प्रदेश में मारी दम्मा का मेला भी आदिवा से समाज की मानिताओं से जुड़ा बड़ा मेला है मारी दम्मा मेला जेश्ट अमावासया से असाड अमावाशया तक चलता है और यहां का आदिवा से समाज इसे शक्ती उपासना के साथ जोड़ता है यहीं पुर्वी गोदावरी के पेद्दा पुरम में मरी दम्मा मंदीर भी है इसी तरह राजस्तान में गराशया जन जाती के लोग वैशाख सुक्लच चतुरदर्शी को सियावा का मेला या मनखारो मेला का आवजिन करते हैं चतिस गण में बस्तर के नाराइनपूर का मावली मेला भी भावत खास होता है पास ही मद्द प्रदेश का भगोरिया मेला भी खोड़ प्रसिद्ध है कहते हैं कि भगोरिया मेले की शुरुवात राजा भोज के समय में हुई है तब भिल राजा कासुमरा और मालुन ने अपनी अपनी राजधानी में पहली बार ये आयोजिन किये थे तब से आज तक ये मेले उतने ही उत्सां से मनाई जा रहे हैं इसी तरह गुजरात में तर्णे तर और माध्वपुर जैसे कई मेले बहुत मशूर है मेले अपने आप में हमारे समाज जीवन की उर्जा का बहुत बड़ा स्रोत होते हैं आपके आसपास भी ऐसे ही कई मेले होते होंगे आधुनिक समय में समाज की पुरानी कडिया एक भारत सेष्ट भारत की भावना को मजबूत करने लिए बहुत जरूरी है हमारी युवाओं को इन से जरूर जूड़ना चाहिए और आप जब भी ऐसे मेलों में जाएं वहां की तस्वीरे सोशल मीडिया पर भी शेर करें आप चाहें तो किसी खास हैस्ट्रेक का भी इस्तवाल कर सकते हैं इसे उन मेलों के बारे में दूसरे लोग भी जानेंगे आप कल्चर मिनिस्ट्री की वेबसाइट पर भी तस्वीरे अपलोड कर सकते हैं अगले कुछ दिन में कल्चर मिनिस्ट्री एक कंपडिशन भी शुरू करने जा रही है जहां मेलों की सबसे अच्छी तस्विरे बेजने वालों को इनाम भी दिया जाएगा तो फिर देर नहीं कीजिए मेलों में घुमिए उनकी तस्विरे साजा करिए और हो सकता है आपको इसका इनाम भी मिल जाए मेरे प्यारे देश्वासियों आपको ध्यान होगा मन की बात के एक एपिसोड में मैंने कहा था कि भारत के पास टॉइज एक्सपोर्ट्स में पावर हाउस बनने की पूरी ख्षमता है मैंने स्पोर्ट्स और गेम्स में भारत की समरुद्य विरासत की खास तोर पर चर्चा की थी भारत के स्थानिय खिलोने, परंपरा और प्रकृति, दोनों के अनुरूप होते हैं, इको फ्रेंडली होते हैं मैं आज आपके साथ भारतिय खिलोनों की सफलता को शेर करना चाहता हूँ हमारे यंग्स्टर्स, स्टार्टप्स और एंटरप्रस के बूते हमारी टॉय इंडिस्ट्री ने जो कर दिखाया है जो सफलता हासिर की है उसकी किसी ने कलपना भी नहीं की होगी आज जब भारतिय खिलोनों की बात होती है तो हर तरफ वोकल फोर लोकल की ही गुंच सुनाई दे रही है आपको यह जानकर भी अच्छा लगेगा कि भारत में अब विदेश से आने वाले खिलोनों की संक्या लगातार कम हो रही है पहले जहां तीन हजार करोड रुपे से जादा के खिलोने बाहर चे आते थे वहीं अब इनका आयात सत्तर पतिशत तक घट गया है और खुशी की बाद ये है कि इसी दोरान भारत ने 2600 करोड रुपे से अधिक के खिलोनों को विदेशों में निर्यात किया है जबकि पहले 300-400 करोड रुपे के खिलोने ही भारत से बाहर जाते थे और आप तो जानते ही हैं कि ये सब कोरोना काल में हुआ है भारत के टॉय सेक्टर ने खुद को ट्रांक्परम करके दिखा दिया है इंडियन मैनिफेक्टरर्स अब इंडियन माइथालोजी, हिस्ट्री और कल्चर पर आधारी खिलोने बना रहे हैं देश में जगह जगह खिलोने के जो क्लस्टर्स हैं खिलोने बनाने वाले जो छोटे छोटे उद्यमी हैं उन्हें इसका बहुत लाव हो रहा है इन छोटे उद्यमियों के बनाए खिलोने अब दुनिया भर में जा रहे हैं भारत के खिलोना निर्वाता विश्व के प्रमुख ग्लोबल टॉय ब्रांच के साथ मिलकर भी काम कर रहे हैं मुझे ये भी बड़ा अच्छा लगा कि हमारा स्टार्ट अप सेक्टर भी खिलोनों की दुनिया पर पुरा ध्यान दे रहा है बेक्षेतर में कई मज़ेदार चीजे भी कर रहे हैं बैंगलुरू में शूमी टॉय नाम का स्टार्ट अप इको फ्रेंडली खिलोनों पर फोकस कर रहा है गुजरात में आर्किट जू कमपनी ए आर बेज फ्लेश कार्ड और ए आर बेज टोरी बुक्स बना रही है पूने की कमपनी, फन्वेंशन लर्निंग, खिलोने और एक्टिविटी पजल्स के जरिये साइंस, टेक्नोलोजी और मैस में बच्चों की दिल्चस्पी बढ़ाने में जूटी है मैं खिलोनों की दुनिया में शांदार काम कर रहे ऐसे सभी मेनिफेक्चर्स को, स्टार्ट अप्स को बहुत बहुत बधाई देता हूँ आईए, हम सब मिलकर भारतिय खिलोनों को दुनिया भर में और अधिक लोकप्रिय बनाएं इसके साथ ही मैं अभीभावकों से भी आग्रह करना चाहूँगा कि वे अधिक से अधिक भारतिय खिलोने पजल्स और गेम्स खरीदे साथियों, क्लास्रूम हो या खेल का मैदान आज हमारे युवा हर क्षेत्र में देश को गवरवानवित कर रहे हैं इसी महिने पीवी सिंदु ने सिंगापोर ओपन का अपना पहला खिताब जीता है निरत चोपरा ने भी अपने बहत्रीन प्रदर्शन को जारी रखते हुए वर्ल एतलेटिक चेंपियनशिप में देश के लिए सिल्वर मेडल जीता है आरलेंड पेरा बेडमिंटन इंटरनेश्टन में भी हमारे खिलाडियों ने ग्यारा प्रदक जीत कर देश का मान बढ़ाया है रोम में हुए वर्ल कैड़ेट रेस्लिंग चेंपियनशिप में भी भारतिय खिलाडियों ने बहत्रीन प्रदर्शन किया हमारे एतलेट सूरज ने तो ग्रेको रोमन इवेंट में कमाल ही कर दिया उन्हें ने 32 साल के लंबे अंतराल के बाद इस इवेंट में रेस्लिंग का गोल मेडल जीता है खिलाडियों के लिए तो यह पूरा महिना ही एक्शन से भरपूर रहा है चिन्नई में 44 वे चेस अलिम्पियार की मेजबानी करना भी भारत के लिए बड़े ही सम्मान की बात है 28 जुलाई को ही इस टोनामेंट का सुभारम हुआ है और मुझे इसकी ओपनिंग सेरिमनी में शामिल होने का सौभाग मिला उसी दिन UK में Commonwealth Games की भी शुरुवात हुई युवाज जोस से भरा भारतिय दल वहां देश को रिप्रेजेंट कर रहा है मैं सभी खिलाडियों और एटलिट्स को देश वास्चों की और से शुबकामनाई देता हूँ मुझे इस बात के भी खुशी है कि भारत FIFA Under 17 Women's World Cup उसकी भी मैजबानी करने जा रहा है यह टूरुनामेंट अक्तुबर के आसपास होगा जो खेलों के प्रतिय देश की बेटियों का उत्सा बढ़ाएगा साथियों कुछ दिन पहले ही देश भर में दस्वी और बारवी कक्षा के परणाम भी गोशित हुए है मैं उन्स सभी स्टूरेंट्स को बधाई देता हूँ जिनोंने अपने कठीन परिश्रम और लगन से सफलता अरजित की है महामारी के चलते पिछले दो साल बेहत चुनावती पुन रहे हैं इन परिश्थितियों में भी हमारे युवाओं ने जिस साहस और संयम का परिचे दिया वो अत्यन सरहानिय है मैं सभी के सुनरे भविश्की कामना करता हूँ मेरे प्यारे देश भास्यों आज हमने आजहजी के 75 साल पर देश की यात्रा के साथ अपनी चर्चा शुरू की थी अगली बार जब हम मिलेंगे तब हमारे अगले 25 साल की यात्रा भी शुरू हो चुकी होगी अपने घर और अपनों के घर पर हमारा प्यारा किरंगा फैरे इसके लिए हम सब को जुटना है आपने इस बार 77 दिवस को कैसे मनाया क्या कुछ खास किया ये भी मुझसे जुरूर साजा करिएगा अगली बार हम अपने इस अमरित परव के अलग अलग रंगों पर फिर से बात करेंगे तब तक के लिए मुझे आग्या दीजिए बहुत बहुत धन्यवाद